तो हेलो दोस्तों, आज हम एक स्मॉल कैप कंपनी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो ये कंपनी में ना मुझे ऐसा नजर आया कि यार कुछ ना टर्न अराउंड स्टोरी टाइप कुछ लग रहा है मुझे इस कंपनी में। बाकी मैं इसकी कुछ फंडामेंटल डिस्कस करना चाहता था आपके साथ, तो मैं इस वीडियो को आपके सामने लेके आ रहा हूँ। देन देखिए क्या है ना कि जो ये कंपनी है ना, वैसे मैं इसकी सीधी ही बात करना शुरू करता हूँ, टाइम तो क्या ही गंवाना। देखिए इस कंपनी के ना तीन लाइन ऑफ बिजनेस है, मतलब तीन बिजनेस वर्टिकल है इसका। तो ये कंपनी ना जो उसका पहला बिजनेस वर्टिकल है वो ये फेरो अलॉय के प्रोडक्शन में इन्वॉल्व है कंपनी। तो ये फेरो अलॉय प्रोड्यूसर है जिसकी annual capacity two lakh metric ton per annum की है। और इसके ना दो फेरो अलॉय प्लांट्स हैं इसके इंडिया में, एक इसका तेलंगाना में है, एक इसका ओडिशा में है। जो इसका दूसरा लाइन ऑफ बिजनेस है ना वो पावर जनरेशन का बिजनेस है, थर्मल पावर जनरेशन का। इसके एट थर्मल पावर प्लांट है, जो चार तो इंडिया में है, चार इसके जैम्बिया में है। देन जो इसकी जो इंस्टॉल्ड कैपेसिटी, पूरी जो कैपेसिटी है इसकी पावर जनरेशन की, वो 434 मेगावाट की है। इसके अलावा कंपनी माइनिंग में भी है, ये हाई ग्रेड का कोल ऑफर करती है इंडस्ट्रीज के लिए एंड थर्मल ग्रेड का कोल ऑफर करती है पावर प्रोडक्शन के लिए, थर्मल पावर प्रोडक्शन के लिए। देखिए जो उसका पूरे मैं रिवेन्यू की बात करूँ ना, तो देखिए क्या है कि जो 38% जो रिवेन्यू है ना इसको फेरो अलॉय की प्रोडक्शन से आता है इस कंपनी को, और 55% इसको बिजनेस पावर जनरेशन के बिजनेस से आ रहा है इसको। देन बाकी का जो 7% है वो इसको माइनिंग से आता है। तो ये था इसका रिवेन्यू कंट्रीब्यूशन। बाकी की मैं बात करूं तो देखिए कंपनी ये स्मॉल कैप कंपनी है, ठीक है। इसकी मार्केट कैप 6600 करोड़ रुपए की है और वैल्यूएशन वाइज मुझे ठीक ठाक नजर आई कंपनी, मतलब अंडर वैल्यूड ही नजर आई। इसका पीई रेशियो 7.40 है और इंडस्ट्री का पी 29.60 है। तो इंडस्ट्री के पी से अगर मैं इसको कंपैरिजन करूं तो यहां से तो ये अंडर वैल्यूड ही नजर आता है। बाकी का देखिए क्या है कि जो इसका बाकी जो इसके मैट्रिक्स हैं, जो पीईजी रेशियो वो 0.24 है, तो यहां से भी ये अंडर वैल्यूड ही नजर आता है। इसका जो प्राइस टू बुक वैल्यू है वो 1.04 है, तो यहां से भी ये अंडर वैल्यूड ही नजर आती है। देखिए बाकी जो स्क्रीनर डॉट इन में इसकी इंट्रिंसिक वैल्यू छह सौ इकतीस रुपये दिखा रहा है और इस वक्त ये सिर्फ चार सौ साठ रुपये पर ट्रेड कर रहा है, तो हो सकता है कि अंडर वैल्यूड है। बाकी देखना आप, इसका आरओई यानी रिटर्न ऑन इक्विटी 17% है एंड इसका रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड भी 17 ही परसेंट है। बाकी देखिए मैं कंपनी की बैलेंस शीट दिखाऊं थोड़ी सी, तो इसमें क्या है कि कंपनी की ना बैलेंस शीट पे आपको नजर आएगा डेट 1433 करोड़ रुपए का डेट, बट ये बहुत कम है पहले के मुकाबले। 2017 में लगभग 4300 करोड़ का, मतलब 4300 करोड़ का इन पे डेट हुआ करता था, अब तो उन्होंने धीरे धीरे बहुत कम कर लिया है। और ये सिर्फ 1433 करोड़ का डेट बिल्कुल नेग्लिजिबल मान लीजिए, क्योंकि इनके रिजर्व में ही छह हज़ार तीन सौ सत्तावन करोड़ रुपए हैं और इनके पास एसेट है पाँच हज़ार पाँच सौ।
नब्बे करोड़ के। मैं सितंबर क्वार्टर की बात कर रहा हूँ, और इनके इन्वेस्टमेंट है 435 करोड़ रुपए की। तो इसके कंपैरिजन में तो डेट नेग्लिजिबल ही मान लीजिए आप। बाकी कंपनी अच्छी खासी सेल्स करती आ रही है, मतलब हर साल इसकी सेल्स बढ़ती आ रही है हर क्वार्टर में, अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट कर रही है कंपनी। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन जो कि 44% है, बहुत ही अच्छा नंबर है, बहुत ही अच्छे इन्होंने मार्जिन मेंटेन किए हुए हैं, ये मुझे अच्छा लगा कंपनी में। और इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की तरफ मैं देखूं तो इस क्वार्टर में थोड़ा सा प्रमोटर्स ने भी अपनी होल्डिंग को बढ़ाया है एंड फॉरेन इन्वेस्टर्स ने भी अपनी स्टेक को बढ़ाया है। तो पब्लिक की खैर धीरे धीरे कम होती आ रही है, इस मतलब इस क्वार्टर में तो खैर कम हुई है। तो ये सारा ओवरऑल मुझे देख के तो लग रहा है कि यार कंपनी ठीक ठाक है। बाकी ना ऐसा है कि यार रिसर्च ना आप खुद करना, आपका बाइंग डिसीजन आपका होना चाहिए, आपके फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछना। मैं सिर्फ आपके सामने बस एक ये एजुकेशनल पर्पज से लिए वीडियो को लेके आया था। मैं सेबी रजिस्टर्ड नहीं हूँ, मैं फाइनेंशियल एडवाइजर नहीं हूँ, जैसे कि आप जानते हो। तो खैर मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए।